नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS. मैं हूं आपके साथ खुशबू सांगवी। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर जो राजनीतिक दल है अपने अपने मैनिफेस्टो जारी कर दिया है। इस बीच आरजेडी ने जो घोषणा पत्र जारी किया है उसमें बिहार के युवाओं पर खासा ध्यान देते हुए बिहार के युवाओं को 10 लाख नौकरी देने का वादा किया है। उन्होंने कहा है कि अगर बिहार में इस बार आरजेडी की सरकार बनती है तो वो युवाओं को 10 लाख रोजगार देंगे। साथ ही साथ उन्होंने स्टूडेंट्स को लेकर भी घोषणा पत्र में जो जारी किया है, साथ ही कहा है उन्होंने कि अगर आरजेडी की सरकार बिहार में बनती है तो वो छात्रों को जो परीक्षा फॉर्म के फीस हैं उसे माफ़ कर देंगे। साथ ही साथ जो परीक्षा जाने के दौरान किराया देना पड़ता है उसके लिए वो एडमिट कार्ड दिखाकर अपने परीक्षा सेंटर पर जा सकते हैं। इस बीच आरजेडी के राज्यसभा सांसद मनोज झा ने एक ट्वीट किया है जिसमें बेरोजगारी को लेकर उन्होंने ट्वीट करते हुए क्या कुछ कहा है, आइए हम आपको बताते हैं। मनोज झा ने ट्वीट करते हुए कहा कि हमारी सरकार बनते ही विद्युत विभाग में कार्यरत रूरल रिवेन्यू फ्रेंचाइजीज यानी आरआरएफ कर्मियों की उचित मांगों पर विचार कर त्वरित समाधान निकाला जाएगा। हर एक विभाग में संविदा प्रथा को समाप्त करने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं। हैशटैग दस लाख नौकरी से सभी की खुशहाली निश्चित है। तो आपने सुना ट्वीट के जरिए आरजेडी यह साफ कर देना चाहता है कि इस बार अपने मैनिफेस्टो में जिन जिन मुद्दों को उन्होंने शामिल किया है, इससे साफ लग रहा है कि आरजेडी इस बार बिहार की जनता को अपनी तरफ आकर्षित करना चाहती है। जो मैनिफेस्टो जारी किया गया है आरजेडी की तरफ से, इससे साफ होता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि आरजेडी ने वो कौन-कौन से मुद्दे को अपने मैनिफेस्टो में जारी किया है, जिसमें सबसे पहला जो मुद्दा है 10 लाख नौकरी देने का वादा, किसानों का कर्ज माफ करने का ऐलान, निजीकरण होगा बंद, सुरक्षा दास्ता का गठन होगा, छात्रों को लैपटॉप दिया जाएगा, नौकरी में स्थायी नीति देगी। तो इन तमाम मुद्दों को आरजेडी ने अपने मैनिफेस्टो में जारी किया है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए NATION NEWS के साथ। नमस्कार।